प्रीच शात्रों आप सभी का मेरी यूटूब चनल मैथ्विस साइद अंसारी में फिर से स्वागत है और आज हम बात करेंगे कक्षा दस्वी के अध्याय साथ की निर्दिसांग जयामिती हमने पूर्व की कक्षाओं में निर्दिसांग जयामिती का अध्यन किया था जिसमे तो यहां हम यदि किसी बिंदु को दर सा ते हैंσι तो मान लिए कि कोई बिंदू P, X, Y है तो इस X को हम यहाँ पर भुज कहेंगे और अर्थात X के निर्दसांक और इसको Y को हम कोटी कहेंगे अब ये भुज और कोटी को किस तरीके से परिभासित किया जा सकता है भुज और कोटी को परिभासित करने के लिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जैसे हमाँ पस कोई बिंदू है तीन चार तो हमने यहाँ पर देखा कि ए बिंदू हमाँ पस तीन चार तो यह हमने तीन तक चले एक्स अक्ष में तो यह तीन हो गया और चार अर्थात यहां पर वह बिंदू हमारा इस्थित होगा जिसको हम एसे नामंगित कर देते हैं तीन चार अब देखिए भुज और कोटी को यहां से परिभासित किया सकता है य अक्ष से दूरी को हम भुज कह रहे हैं जो हमारा निर्दिसांग है वह तीन उसको वायक्ष से दूरी कह रहे हैं जिसे हम भुज कह रहे हैं इसी पकार से एक्स अक्ष से दूरी पर जो इस्थित बिंदू है उसको हम कोटी कह रहे हैं तो यह जो बिंदू है यहां पर तीन और चार इनके क्रम से भुज और कोटी 3 होगी भुज और कोटी होगी चार अब इसमें हम यह भी समझते हैं कि मूल बिंदू के निर्दिसान क्या होते तो आप देख रहे हैं यहां पर यहां दोनों एक दूसरे को अक्ष बट रही हैं प्रतिछेद कर रही हैं उसको हम मूल बिंदू कहते हैं इसके इससादिया यह 3-4 प्रिस्थित इसी तरीके से यह भी बिंदू रिन 4-3 इसे हमको दर्शाना तो हमको रिन 4-1 अक्ष में चलना पड़ेगा यहां पर यहां चलिंगे और 3 अर्थात वाय अक्ष में धर्हात्वक पाने तो यहां पर हम उस बिंदू को इस्थित पाएंगे यह हो गया हमारा भी बिंदू रिन 4-3 इसी तरीके से यदि हम सी बिंदू को दर्शाना चाते हैं तो रिन 3 रिन 5 तो रिन 3 हम चलिंगे और फिर उसके बाद नीचे रिन 5 आप देख रहे हैं वाय अक्ष में तो यह बिंदू क्या होगा भी सी बिंदू होगा यह सी सब्सक्राइब तो रिन 2 रिन 6 तो इसे नर्देशित कर रहे हैं तो यह बिंदू है आप देख रहे हैं जहां पर 5 शूव्य बिंदू प्राप्वे तो यहए Liberty तो इसके बाद यहीं हम अगला दीखैंगे टीन ऊपर कि यहां इसका आगे जो हमारे पास एक्जाम्पल्स हैं उनमें देखने को जरूर मिलेगा तो आपने देखा कि जो हमारे कार्थी तल है वो चार भागों में विभाजित हो गया और क्रम से सभी के निर्दसांक अलग-अलग आपको दिखाई दे रहे हैं तो यह हमारे इस प्रकार से जब इन चार भाग में भाईत होगया तो इनको कुम करम से चतुर्थांस यहाँ इसको प्रतम चतुर्थांस कहें और कोटी कभी इसी प्रकार से यहां पर दूती चतुथांस में रिण मान क्योंकि यहां पर एक्सक्ष में रिणातव क्वान ले रहे हैं और धनातव क्वान वायक्ष पर ले रहे हैं तो यहां पर धन होगा इसका तो हम लिख लेते यहां पर इसके जो मान होंगे यहां पर हो और रिन यहां पर चिन आएंगे आईए बच्चों अब हम दूरी के सूत्र की बात करें हमान लिए कि हमारे पास कोई दो बिंदू पी तता क्यूं है अब इसमें इसके निर्दिसांक करम से इसके इसके बिंदू से एक लंब खीच रहा है और इसी प्रकार से इस क्यूं बिंदू से य अक्ष पर हमें क्या करना है इस पर लंब खीच रहा है इसी तरीके से यहाँ पे जो हमारा पी बिंदू है इसे वाय अक्ष से इसको मिलाते हुए इसके इस तरीके समने बना दिया तो आप देख रहे हैं यहाँ पर एक त्रभुज निर्वित हो गया यह त्रभुज आप यहाँ पे इसको इस तरीके से बना सकते हैं तो यह आपको एक समकोन त् ग्याद करने पर हमको इन दोनों बिंदों की बीच की दूरी कर्ण के रूप में प्राप्त हो जाएगी तो हमें इस कर्ण कमान निकालना होगा जबकि हम लंब और इसका आधार निकालने तो करम से इसको हम यहां पर और और ऐस से डेनोट कर दें तो हमारे पास एक त्रिभु में हम कर्ण कमान निकालेंगे इसके लिए हमें क्या करना होगा यह दूरी ग्यात करना होगा तो यहां से जो यहां तक की दूरी है क्रम्स है यहां से हम देख रहे हैं मूल बिंदू ओ है यह तो इससे यहां से दूरी इसकी यहां की difference førze daytime की दूरी आपको दिखाई दे रही है एकस ऊन सब्सक्राइए यहाँ की ैस की यह हमारी है एकस टू मैं इस दूरी को हम क्या कहेंगे एकस टू दूरी कहेंगे तो जब यहां पे इस दूरी को इस दूरी में से कम कर देंगे तो ये दूरी हमें प्राफ्थ हो जाएगी तो इसको हम कहेंगे कि यह जो दूरी प्राफ्थ हो रही है इसको हम x2 से घटाने पर x1 प्राफ्थ हो रही तो इसका मान क्या होगा हमारा x2-x1 इसका मान होगा यहां से यहां तक का ठीक तो यह दूरी हमारी ग्यात ह गई आपको देख रहें कि यह जो दूरी ग्यात होगी यह से नंतर हो हमाला आधार ग्यात होगा है आप यहां पर दिख रहे हैं इस मान को ग्यात करना तो आप यहां पर देख रहे हैं इसी तरीके से यहां से यहां तक की जो दूरी है हमारी दिख रही है यह हमारी किसके बराबर है आप देख पा रहे हैं तो यह हमारी वाइवन के बराबर है और इसी तरीके से यहां से यहां तक की जो दूरी है यह हमारी वाइटू के बराबर तो यदि हम y2 में से y1 को घटा दे रहे हैं तो यह मान हमें प्राफ्थ हो जा रहा है तो इसे हम y2-y1 लिखेंगे अर्थत हमारा लंब जो है यहने qt y2-y1 प्राफ्थ हो गया और जो आधार है वह हमारा pt x2-x1 प्राफ्थ हो गया है अब हम क्या करेंगे कि यहां पर पाइ पाइथागुरस का प्रमे क्या होता है पाइथागुरस प्रमे सी तो पाइथागुरस प्रमे कहता है कि जो कर्ण है उसका वर्ग अन दो बजाओं पर बने वर्ग की यूपफल के बरापर होता है तो हम आपास दो बजाएं अन दो बजाएं लंब और आधार तो इसे लिख के बीच की दूरी ही ग्यात करना हमें तो इसका मान अभी हमें ग्यात करना है तो हम लिखेंगे यहां पर कर्ण आपके पास कर्ण यहां पर क्या दिया गया आप इसको निर्देश कर दें तो यहां पर पी क्यू लिख दें तो पी क्यू की घात दो लिखेंगे बराबर लंब आपका यह है तो इसको आपन लिख देते हैं यहां पर यहां से दोनों पक्षों में वर्गमूल लेने पर यहां पर जैसे ही वर्गमूल लिया तो यहां होगे आपका पी क्यू पराबर इसको में इधार उदर करके लिख सकते हैं तो इसे हम लिखेंगे एक्सटू मैनस एक्सवन की घाद दो और धन वाइटू मैनस वाइवन की घाद दो और यहां पर चुपी यहां वर्ग था तो इस तरफ आपका वर्गमूल लग जाएगा और जो हमें अब सूत्र प्राप्त हुआ है वो सूत्र को आप यदि ध्यान से देखें तो यही जो सूत्र है यह दोनों बिंदों की बीच की दूरी को पदर्शित करता है तो क्या आप सूत्र होगे आपका पी क्यू करणी एक्सटू मैनस एक्सवन की घाद दो धन वाइटू म इनके मान यहां पर मान रख दें तो दोनों बिंदों के बीच की दूरी ग्यात हो जाएगी अब एक बात और इसमें हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं पी क्यू वराबर कर्णी एक्सवन मैनस एक्सटू भी लिखा सकता है आप इसको सरल करके देखेंगे तो आपको म इतना ही प्राप्त होगा जतना कि इसमें प्राप्त हो रहा है दूरी का यह वायवन मालिया नेस प्राप्तू भी लिखा सकता है तो हम इसा इसलिह कर रहे हैं क्योंकि यहां पर यहां u में भी मान प्राप्त होता है तो रिण में मान प्राप्त होने के कारण अगर रिण के घाद दो करते हैं तो धनातों मान प्राप्त हो जाता है अब इसमें मान लिए कि हमारे पास कोई दो बिंदू हैं जिसका की दूरी ग्यात करना है क्रम से हम मान लेते हैं कि वह बिंदू हम हमारे 2 3 4 1 तो दोनों बिद्दू के मान गया थे हैं इसको हम क्रम से एक्स वन और इसको वाइवन कहेंगे और इसको एक्स टू और वाइटू आप चूँकि यहां दूरी का जो सूत्र है उसमें मान रख दें तो मान रखने पर हम पाते हैं कि पी क्यू का मान कैसे निकला और वाइटू वाइटू मतलब यहां पर एक है और वाइवन कितना है तीन है और इसकी गात दो लिखेंगे इस प्रकार से हमने मान रख दिया तो ती क्यू बिंदू के बीच की दूरी हमें क्या होगी ग्यात हो जाएगी अब इस तरीके से यदि हम चार में से दो गटाते ह होता है और एक में सी गटाते हैं तो रिणे से 2 प्रकार इसको सराल करने पर इसकी गात दो जैसी हम बनाते हैं तो यह दो आरथा चार हो गया और यहां पर रिजग euro का आपस-दो बार आपस में क्या करेंग गुणा करेंगे तो ब्राप्त हो प्राकार हम देख रहे हैं यहां पे हमें प्राप्त हो गया आठ प्रेल लखाए कई रूप में की जूरी होगी दो करणी दो के बराबर होगी